Hello everyone and welcome to today's vlog of launching goodness. आज के व्लॉग में मैं शेयर करने वाली हूँ अपनी pre ramadan preparations और यहाँ पे मैंने रमज़ान के हिसाब से कुछ छोटे मोटे एडिशंस भी किए घर में, पर कई बार छोटी चीज़ें ना बड़ा असर कर जाती हैं। और इस रमज़ान से ही सोचा है कि रात में सोने से पहले ना बेडरूम में फ़ोन्स नहीं जाएंगे, ये अलार्म क्लॉक जाएगा जिससे कि नींद पूरी हो सके to work the other day. और लास्ट व्लॉग में भी मैंने शेयर किया था अपना टू डू लिस्ट, और यहाँ ना टू डू लिस्ट को टिक करते हुए बड़ा सुकून महसूस कर रही थी। और मैं शेयर करूँगी आपके साथ कैसे मैंने अपनी टू डू लिस्ट को कंप्लीट किया है और how did I और मेक माई हाउस रेडी। और स्टार्ट करी थी मैं from first from cleaning the prayer mats, caps, scarfs. देखिए, आपके घर में जब कोई मेहमान आने वाला होता है तो कैसी तैयारी होती है, और अगर वो मेहमान बहुत स्पेशल हो तो स्पेशल तैयारी होती है, और जब मेहमान घर आ जाए तो हम अपने वांटेड अनवांटेड इंपॉर्टेंट कामों को भी छोड़ के अपने मेहमान पे तवज्जो देते हैं। रमज़ान ऐसे ही है हमारे लिए। और for those who don't know, Ramzan is a holy month, the month of the holy Quran, and we fast the whole month from dawn to dusk. और ऐसे टाइम पे ना आपको ज़्यादा तवज्जो इम्पोर्टेंट काम पे देना है, और वो है इबादत, टू प्रे एंड फास्ट। तो इसीलिए जो काम पहले हो सकता है उसे हम कंप्लीट कर लेते हैं। हाय,
हाँ हमने जानी मास को धोया है।
ओके, इसमें आलिया का भी जानमाज सूख रहा है।
हाँ।
आलिया भी नमाज पढ़ेगी क्या?
हाँ।
ओके, रमज़ान में पढ़ेगी, अच्छा अभी नहीं पढ़ेगी?
रमजान में। पढ़ेंगे ना।
ओके, आलिया का जानमाज अब छोटा हो गया, आलिया बड़ी हो गई ना।
हाँ हाँ हाँ।
रमज़ान में ना स्केड्यूल काफ़ी चेंज हो जाता है हमारा, बट बाकी काम जैसे बच्चों की एग्ज़ाम्स हैं और स्कूल्स, बाकी सब काम तो वैसे ही रहते हैं, तो उस टाइम ना डीप क्लीनिंग नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब आप रोज़े रखते हैं और आपकी बॉडी को एक टाइम लगता है एडजस्ट होने पे तो न्यू रूटीन में, तो सारे जो ऐसे काम होते हैं वो मैं पहले ही कंप्लीट कर लेती हूँ। जैसे shopping, ग्रॉसरी shopping हो गई, ईद के लिए गिफ्ट्स लेने हो गए या कपड़े लेने हो गए ईद के, मैं पहले ही ले लेती हूँ, रमज़ान में नहीं लेती हूँ। यहाँ मैं बना रही थी डी आई वाई सोल्यूशन, क्योंकि फ्रिज को क्लीन करने के लिए ना मैं वो मार्केट वाले क्लीनर्स नहीं यूज़ करती हूँ, क्योंकि अंदर हमारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स रहते हैं, तो सिर्फ यहाँ पे विनेगर, वाटर और विम जेल डाला है मैंने, और ये क्लीनर ही मैं डेली यूज़ करती हूँ। बाकी वो सब बाकी जो क्लीनर्स हैं वो मैं डीप क्लीनिंग के टाइम निकालती हूँ। और यहाँ पे मैं ना आधा कटे नींबू से फ्रिज को पोंछ रही थी। अगर आप ऐसा करेंगे ना तो आपके फ्रिज में अगर कोई स्मेल आ रही है तो वो भी नहीं आएगी। और ये बहुत ही सेफ़ है और अगर आपको विनेगर की स्मेल नहीं पसंद है तो आप, अगर आपके पास कोई एसेंशियल ऑयल है तो वो आप इस डीआईवाई में डालिए तो उसकी स्मेल भी अच्छी आएगी। फिर हम गए थे D Mart to do our grocery shopping for Ramzan और डी मार्ट से आ, मैंने चिया सीड्स भी लिए हैं जो लास्ट ईयर भी मैंने सेहरी में ये एक गिलास पानी में एक चम्मच भिगो के रात में रख देती थी और सेहरी में लेती थी। अगर आप ट्राई करना चाहें तो आप भी कर सकते हैं। सब्ज़ा अलग है और चिया अलग है तो मुझे सब्ज़ा नहीं सूट किया था, आप भी ट्राई कर सकते हैं चिया सीड्स। और यहाँ पे ना ये दोनों को तो अगर यहाँ आना है तो फिर ये खाए बिना वो दोनों जाएंगे नहीं। और तो हर घर का ना अपना अपना पैटर्न होता है। जैसे हम चार लोग हैं और मैं कोई भी फ्रीज्ड फूड नहीं रखती हूँ। मैं after a long period of fasting from dawn to dusk मैं freezed fried and sugary stuff avoid करती हूँ। At least starting of the day में डेज़ जो होते हैं उसमें तो बिल्कुल ही भी नहीं बनाती हूँ because I feel Ramzan is not to feed your bellies, it is to feed your soul. तो ये आपकी रूह को खिलाने का समय है, आपकी पेट को कम और रूह को चार्ज कीजिए। क्योंकि और अगर आप यहाँ पे ना मैं एक बात ये भी बोलना चाहूँगी, जैसे कई बार हम इफ्तार पार्टीज़ करते हैं तो यार जिनके पेट पहले से भरे हुए हैं उनको खिलाने से आपको क्या सवाब मिलेगा? तो अगर आपको खिलाना ही है तो उन्हें खिलाइए जिनको ज़रूरत है, आपकी दुआएं अर्श तक जाएंगी। तो इस व्लॉग में अलग अलग दिन की वीडियोज़ हैं। shopping जिस दिन हम गए थे वो अलग था, ग्रॉसरी shopping वाला, और फिर ये दूसरे दिन का था जिस दिन हम वेजिटेबल्स लेने गए थे। तो इससे पहले मैंने फ्रिज क्लीन कर लिया था ताकि जब फ्रिज खाली होता है तो क्लीनिंग भी इजी हो जाता है। वेजिटेबल्स आ गए उसके बाद उसे बस बॉक्सेस में रख के फिर मैंने सब क्लीन करके रख दिया। और वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स तो हफ्ते में दो बार आ ही जाते हैं।
तो फ्रिज में ना अगर मैं कोई चीज़ फ्रीज़ करती हूँ तो आइस ट्रे में मैं, क्योंकि फ्रूट्स के जूसेस बनते हैं इफ्तार के वक्त तो मैं मिंट लीव और लेमन स्लाइसेस को फ्रीज़ कर लेती हूँ ताकि जब जूस बनाऊँ तो उसमें एक क्यूब डाल सकें। तो यहाँ मैं बस अपने आइस ट्रे में मिंट लीव और लेमन के स्लाइसेस डाल रही हूँ। और उसके अलावा मैं जैसे और प्रिपरेशंस में जैसे अनार छील के रखना, जो टाइम उस वक्त इफ्तार के वक्त जो होता है टाइम कंज्यूम ना करे, ऐसी चीज़ें जिसको बस निकाल के मैं इसका जूस बना सकूँ। और दूसरा है अदरक लहसुन। अदरक लहसुन को भी जैसे अदरक को मैं भिगो लेती हूँ पहले और फिर उसको मैं स्पून से ही छीलती हूँ, मुझे स्पून से कन्वीनियंट लगता है। और मैंने इससे पहले जैसे पीलर से भी ना उतने अच्छे से नहीं पील होगा जितना अच्छा आप भिगोए हुए जिंजर को ना अगर आप स्पून से पील करेंगे तो बहुत ही इजीली हो जाता है। और फिर मैं उसे ऐसे ही कट करके रखती हूँ, मैं ग्राइंड नहीं करके रखती हूँ। मतलब एक्चुअली मेरे यहाँ उतना, जहाँ मैं हूँ वहाँ इतना इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाती है तो जब ज़रूरत रहती बस मैं छीले रहते हैं तो उन्हें निकाल के पीस लेती हूँ। और लहसुन को भी जैसे ना मैं अलग अलग वे कभी भिगो के भी करती हूँ और जैसे बहुत सारे वेज़ हैं, कई लोग ऐसे तेल लगा के धूप में सुखा देते हैं जिससे कि उसके छिलके आसानी से निकल आते हैं। वैसे मैं अगर ऐसे ओपन करके बैठ जाती हूँ, बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते भी पील कर लेती हूँ। और कई लोग इसे तेल लगा के माइक्रोवेव भी कर लेते हैं जिससे छिलका निकल आता है इजीली। बस ऐसे ही करके फिर मैं अलग अलग करके रखती हूँ और जितना ज़रूरत हो उस वक्त ग्राइंड कर लेती हूँ। तो अब मेरे जानमाज़े जो प्रेयर मैट्स हैं वो सूख गए हैं तो मैं इन्हें सब पे थोड़ा सा इतर लगा देती हूँ जहाँ पे हम सजदा करते हैं ना उस जगह पे मैं थोड़ा सा इतर लगा के इन्हें फोल्ड करके ऑर्गेनाइज़ करके रख देती हूँ। और इसके अलावा जैसे जो भी प्रेयर के लिए एसेंशियल्स हैं प्रेयर के तस्बीह, किताबें, स्कार्फ्स, इन सबको मैं अच्छे से थोड़ा सा अरेंज कर लेती हूँ और सारे स्कार्फ्स पे भी इतर लगा देती हूँ। थोड़ा सा पता नहीं अरोमा थेरेपी इसे कहते हैं कि क्या, बस थोड़ा और मन लगे बैठने के, बैठ कर दुआ मांगने में। तो और यहाँ पे जब मैं अरेंज कर रही थी ना तो बच्चों को भी ये सब में बड़ा मज़ा आता है कि मम्मा मैं भी अरेंज करूँगी। तो आफिया आलिया भी यहाँ पे इतर, तस्बीह और छोटी छोटी दुआएँ की किताबें थीं और कुरान, छोटा कुरान था, उसे भी ये लोग सब अरेंज करने।
बच्चों को ना प्यार से पढ़ाने के लिए भी ना नए नए ट्रिक्स अपनाने पड़ते हैं। जैसे आलिया अरबी पढ़ने में ना बहुत पहले क्रैंकी करती है, हेजिटेट करती है, फिर मैं उसे बोलती हूँ कि ना मैं आज ये वाला इत्र लगा रही हूँ, तो वो बैठ जाती है। और फिर थोड़ी देर बच्चे जब सूंघते सूंघते ना वो फ्लो में आ जाते हैं पढ़ने के, तब फिर वो नहीं रोते। तो ये ट्रिक मेरे लिए काम आया है। तो रमज़ान से पहले अलमारी को भी डी क्लटर और ऑर्गेनाइज़ करती हूँ मैं। और यहाँ पे मैं एस शेप्ड हुक्स का यूज़ कर रही थी अपनी पर्सेस को टांगने के लिए, क्योंकि नीचे जब ये पड़े रह रहे थे ना तो काफ़ी मेसी हो रहा था और स्पेस नहीं बन रहा था, तो मैंने सबको पहले एस शेप्ड हुक्स में टांग दिया है। और फिर उसके बाद नीचे भी काफ़ी स्पेस बच गई, तो मैंने नीचे क्लचर्स और छोटे पर्सेस रख दिए। और ये ना मेरे बच्चे ग्रोइंग एजेस में हैं, तो उनके ना हर साल काफ़ी कपड़े छोटे हो जाते हैं, तो ये टाइम रमज़ान से पहले मैं उसे डीक्लटर कर लेती हूँ और उसे अच्छे से किसी नीडी पर्सन को दे देती हूँ। और यहाँ पे मैंने आफिया के लिए ना ये ऑर्गेनाइज़र ख़रीदा है, क्योंकि बच्चों को कैसे ना आप उन्हें कितना भी ऑर्गेनाइज़ करके दे दो, वो एक कपड़ा जब निकालते तो दूसरा गिरा ही देते हैं। तो इसमें ट्वेल्व कंपार्टमेंट्स हैं, तो मैंने इस तरह से आफिया के लिए उसके कपड़े इसमें अरेंज कर दिए ताकि वो जब एक निकाले तो दूसरा डिस्टर्ब ही ना हो, वो जब भी चाहे उसे खोले और उसे निकाल ले। उसके अलावा जैसे मैं दो बॉक्सेस ना सामने ही रखती हूँ, एक डोनेट का एक रिपेयर का। और इस तरह से ना डीक्लटरिंग के टाइम पे इजी हो जाता है कि बच्चों का अगर कुछ रिपेयर करने वाला हो या फिर उन्हें छोटा हो गया तो वो डोनेट बॉक्स में जाता है। और यहाँ मैं बना रही थी एक डीआईवाई ऑर्गेनाइज़र और उसके लिए लिया है मैंने ऐसा एक बैग, और ऐसे shopping बैग्स हमारे पास काफ़ी पड़े रहते हैं, तो इसे बस ऐसे एक साइड से बीच में से काट लेना है और उसके बाद उसके हैंडल्स को आप अपने अलमारी के रॉड में लगाइए और ये जो ओपन साइड होगा वहाँ से आप अपने कपड़ों को इसमें अरेंज कर सकते हैं और इसमें काफ़ी सारे आ जाते हैं। अगर बड़े हो तो और भी अच्छा, तो आपका वर्टिकल स्पेस जो है वो पूरा यूटिलाइज़ हो जाएगा। और ये देखने में भी अच्छा लग रहा था और यूटिलिटी में भी ये बहुत अच्छा रहा। तो इस तरह से मेरा पूरा वर्टिकल स्पेस ना ऑर्गेनाइज्ड भी है और यूज़फुल भी है। मेरे बैग्स मैंने हैंग कर दिए एस शेप से, यहाँ पे आफिया के कपड़ों को इस ऑर्गेनाइज़र में। और ये ऑर्गेनाइज़र मैंने लिया है आलिया के लिए। एक्चुअली आलिया को भी अगर वो एक ड्रेस निकालती है तो दूसरे सारे गिरा देती है। तो इस तरह से ना अगर जैसे अगर मैं उसे कहूँ कि पिंक फ़्रॉक लेकर आओ तो वो पिंक फ़्रॉक ही बराबर निकालेगी ऑर्गेनाइज़र में से और बाकी डिस्टर्ब नहीं होगा। इस तरह से बार बार पूरी अलमारी मैसी नहीं होगी। और उसके बाद ये दूसरे दिन के है जब हम shopping गए थे, क्योंकि ईद के गिफ्ट्स और जो बच्चों के लिए कपड़े और लेने रहते हैं वो मैं अभी ले लेती हूँ। क्योंकि उस टाइम रोज़ा रख के तो और ये जो मेरे दो अनमोल रतन है ना, इन्हें पता है कि जब भी हम ऑफलाइन shopping जाएँगे तो ये मज़े तभी मिलने हैं। और उसके बगैर तो उन्हें घर नहीं आना है। और उसके बाद, और अब बचे हैं डेकोरेशंस तो डेकोरेशन में जब भी निकाल रही हूँ, बच्चे हो जा रहे हैं एकदम ओवर एक्साइटेड और डेकोरेशन करने से ना थोड़ा घर में भी एक अलग पॉजिटिव रमज़ान के वाइब्स आ जाते हैं। और यहाँ पे मैंने कैनवस बोर्ड तो निकाला है बट मैं आपको, अगर मैं कामयाब हो पाई तो शेयर करूँगी बिकॉज़ I don't know पर ये जो प्रोसेस होता है ना, चाहे अच्छा बने, बुरा बने, ये जो प्रोसेस होता है ना, जब हम कुछ खुद से क्रिएट करते हैं, ये आपको एक अलग एक्सपीरियंस देता है। और वैसे तो हम बहुत सारा लेके आ सकते हैं बट बनाने से आप बहुत कुछ सीखते भी हैं। और यहाँ ना इन लोग की मस्ती देखिए, जब मैंने सारे डेकोरेशंस निकाले थे और इन लोग को तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ आपको मेरे वीडियो में क्या अच्छा लगा उसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching, bye bye.